दोस्तों, एक बहुत बड़ी खुशखबरी, Pradhan Mantri Awas Yojana 2022-23 में जो लाभार्थी अप्लाई नहीं किया है उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी, अब आप प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट डिटेल्स बताएंगे कि आप Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। तो दोस्तों इसके लिए आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Pradhan Mantri Awas Yojana में ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको Pradhan Mantri Awas Yojana के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मेरा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा, वहां पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाएं। और इस वेबसाइट पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा थ्री लाइन। तो दोस्तों आप थ्री लाइन पर क्लिक करें। जैसे दोस्तों आप क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आवास शॉप। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करें। जैसे दोस्तों आप क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाटा एंट्री। तो दोस्तों डाटा एंट्री पर आप क्लिक करें। जैसे दोस्तों आप डाटा एंट्री पर क्लिक कीजिएगा एक दूसरा पेज ओपन होके आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया है तीसरा नंबर पर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर pmay registration. तो दोस्तों इसके नीचे आप देख सकते हैं लॉगिन। तो दोस्तों लॉगिन पर आप क्लिक करें। जैसे दोस्तों आप लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड का यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप यूज़र नेम और पासवर्ड इंटर करके यहाँ पर दोस्तों आप लॉगिन करके यहाँ से आप Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों इसके लिए आपको आपका सामने में जो भी सीएससी सेंटर है या पैगा केंद्र है या आपका अगर ब्लॉक सामने में है तो दोस्तों वहाँ पे जाके आप Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपके सामने में पैगा केंद्र होगा तो दोस्तों वहाँ पर जाके आप Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए अभी ऑनलाइन कर दें। जैसे दोस्तों आप ऑनलाइन कर देते हैं आपको कुछ ही दिन के अंदर आपको Pradhan Mantri Awas Yojana का लाभ मिल जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया है कि आपको Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए।
और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।